हेलो दोस्त, आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कि Salman Khan की मूवी ने ईद वाले दिन कितना कलेक्शन किया है। मैं हूं अमन, आपके चैनल Cinematic 4 You से। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप मेरी एक भी वीडियो को मिस ना कर पाएं। आप यह वीडियो अंत तक देखें सो that आपको सारी डिटेल मिल पाए। जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस ने सारे विश्व में तबाही मचा रखी है। इस बार यानी 2020 में ईद के त्योहार पर भी फिल्मी पर्दे पर कोई धमाल नहीं होगा। हर साल ईद पर फैंस को अपनी फिल्मों से ईदी का तोहफा देने वाले Salman Khan भी इस बार अपनी कोई फिल्म रिलीज नहीं कर पाएंगे। वैसे तो कोरोना वायरस की वजह से पूरे विश्व में काफी नुकसान हो रहा है, इससे हमारी फिल्मी नगरी भी अछूती नहीं रही है और हमारी फिल्म इंडस्ट्री को भी काफी नुकसान हुआ है। लेकिन कई सालों बाद ऐसा हो रहा है जब ईद के मौके पर सिनेमा घरों में दर्शकों की लाइन देखने को नहीं मिलेगी। अगर हम Salman Khan की बात करें तो 2010 से लगातार ईद पर अपनी फिल्में रिलीज कर रहे हैं। उन्होंने इन 10 सालों में सिर्फ 2013 में ही ईद पर कोई फिल्म नहीं की थी। इसके अलावा हर साल सलमान की फिल्में ईद पर धमाल मचा रही हैं। इस बार ईद पर भी Salman Khan अपनी film Radhe your most wanted Bhai के साथ आने वाले थे, लेकिन उनका प्रोजेक्ट कोरोना वायरस के चलते डिले हो गया है। ऐसे में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर भी शांति दिखाई देगी। इस बार भले ही Salman Khan बॉक्स ऑफिस पर धमाल ना मचा पाए, लेकिन पिछले कई सालों से वो ऐसा करते आ रहे हैं। ऐसे में जानते हैं कि ईद पर रिलीज हुई Salman Khan की फिल्मों का ओपनिंग कलेक्शन कितना रहा था। Dabangg सलमान के अलावा इस फिल्म में Arbaaz Khan, Sonakshi Sinha, Sonu Sood, Vinod Khanna, Dimple Kapadia और Anupam Kher मुख्य भूमिका में हैं, जिसका निर्देशन अभिनव कश्यप ने व निर्माण Arbaaz Khan ने किया था। इस फिल्म से Sonakshi Sinha ने अभिनय के क्षेत्र में पदार्पण किया था। Dabangg मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 14 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई करी थी। Bodygaurd Salman Khan के अलावा इस फिल्म में Kareena कपूर, Raj Babbar, Hazel Keech और Mahesh Manjrekar मुख्य भूमिका में हैं। यह एक हिंदी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन सिद्दीकी द्वारा किया गया था। यह निर्देशक द्वारा इसी नाम से तीसरी फिल्म रीमेक में बनाई थी, जिसका निर्माण अतुल अग्निहोत्री ने किया था। Bodygaurd मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 21 करोड़ 60 लाख रुपए की कमाई करी थी। Ek Tha Tiger सलमान के अलावा इस फिल्म में Katrina Kaif और Ranvir Shorey मुख्य भूमिका में हैं। यह एक रोमांस एक्शन थ्रिलर फिल्म है। फिल्म का निर्माण आदित्य चोपड़ा द्वारा और निर्देशन कबीर खान द्वारा किया गया था। यह फिल्म पूर्व रॉ जासूस रविंद्र कौशिक के जीवन को आधार लेकर बनाई गई थी, लेकिन विवादों से बचने के लिए कहानी में बदलाव कर दिए गए थे। Ek Tha Tiger मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 32 करोड़ तिरानवे लाख रुपए की कमाई करी थी। किक सलमान के अलावा इस फिल्म में Jacqueline Fernandez, Randeep Hooda और Nawazuddin Siddiqui मुख्य भूमिका में हैं। यह एक एक्शन फीचर फिल्म है। इस फिल्म के निर्देशन तथा निर्माता साजिद नाडियावाला थे। यह 2009 में आई तेलुगु फिल्म किक का पुनर्निर्माण था। किक मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 28 करोड़ रुपए की कमाई करी थी। बजरंगी भाईजान। Salman Khan के अलावा इस फिल्म में Kareena Kapoor Khan और Nawazuddin Siddiqui मुख्य भूमिका में हैं। यह एक ड्रामा फिल्म है जिसका निर्देशन कबीर खान ने व निर्माण Salman Khan और रॉकलिन वेंकटेश ने किया था। बजरंगी भाईजान मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 27 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई करी थी। सुल्तान। Salman Khan के अलावा इस फिल्म में Anushka Sharma और Randeep Hooda मुख्य भूमिका में हैं। यह एक स्पोर्ट ड्रामा हिंदी फिल्म है जिसका निर्देशन अली अब्बास जफर ने तथा निर्माण आदित्य चोपड़ा ने किया था। सुल्तान मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 36 करोड़ चौवन लाख रुपए की कमाई करी थी। ट्यूबलाइट। सलमान के अलावा इस फिल्म में Suhel Khan, झूझू और Hashim Khan मुख्य भूमिका में हैं। यह एक कबीर खान द्वारा निर्देशित भारतीय ड्रामा फिल्म है जिसके निर्माता कबीर खान और Salman Khan थे। इस फिल्म की कहानी उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के समय की है, जिसमें Salman Khan ने एक भारतीय व्यक्ति की भूमिका निभाई है और जिसे चीन की एक लड़की से प्यार हो जाता है। ट्यूबलाइट मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 21 करोड़ 15 लाख रुपए की कमाई करी थी। रेस थ्री। Salman Khan के अलावा इस फिल्म में Anil Kapoor, Bobby Deol, Jacqueline Fernandez, Daisy Shah, Saqib Saleem और Freddy Daruwala मुख्य भूमिका में हैं। यह एक भारतीय हिंदी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन रेमो डिसूजा ने और निर्माण टिप्स फिल्म व Salman Khan फिल्म्स ने किया था। ये 2008 में बनी रेस फिल्म की तीसरी कड़ी थी। रेस थ्री मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 29 करोड़ 17 लाख रुपए की कमाई करी थी। भारत। सलमान के अलावा इस फिल्म में Katrina Kaif, Disha Patani, Sunil Grover और Jackie Shroff मुख्य भूमिका में हैं। यह एक हिंदी ड्रामा फिल्म है। यह अतुल अग्निहोत्री, अलवीरा खान अग्निहोत्री, भूषण कुमार, कृष्ण कुमार, निखिल नमित और Salman Khan द्वारा banner release live production Salman Khan films और टी सीरीज के तहत संयुक्त रूप से निर्मित थी। यह एक आम आदमी के दृष्टिकोण से भारत के स्वतंत्रता के बाद के इतिहास का पता लगाता है और 8 से 70 वर्ष की आयु तक उसके जीवन का अनुसरण करता है। भारत मूवी ने ईद के ओपनिंग डे पर 42 करोड़ 30 लाख रुपए की कमाई करी थी। सलमान की आने वाली फिल्मों में Radhe Your Most Wanted Bhai की शूटिंग तो लगभग पूरी हो गई है, लेकिन अभी फिल्म की लास्ट शेड्यूल की शूटिंग और एडिटिंग होना बाकी है। अगर कोरोना वायरस का कहर ना होता तो प्रोजेक्ट सही समय पर पूरा हो जाता और ईद पर फैंस को Salman Khan की सौगात जरूर मिलती। अब बताया जा रहा है कि Salman Khan की Radhe Your Most Wanted Bhai ईद पर नहीं बल्कि दिवाली पर रिलीज हो सकती है। आप कमेंट में लिखकर बता सकते हैं कि आपको किस Bollywood टॉपिक पर अगला वीडियो चाहते हैं। उम्मीद करता हूं आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।